चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कैनन के कैमरा से मोबाइल में फ़ोटोज़ को किस प्रकार से ट्रांसफ़र किया जाता है। इसके लिए आपको बेसिक सेटिंग्स का ध्यान रखना है और इसके लिए आपको अपने mobile phone में एक application को डाउनलोड करना होता है और जिसका नाम है कैनन कनेक्ट। तो हम यहाँ पे जाएंगे प्ले स्टोर में और यहाँ पे सर्च करेंगे कैनन कनेक्ट। सबसे ऊपर आपके पास एक application आ जाएगा, इसको आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसको ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हुआ है तो मैं यहाँ पे इसको ओपन करूँगा। और यहाँ पे ओपन करने के बाद आपको इजी कनेक्शन गाइड के ऊपर क्लिक कर देना है। और अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको कनेक्ट है कैमरा के ऊपर या फिर कैम कॉर्डर के ऊपर क्लिक करना होगा। और यहाँ पे आपको अपने कैमरे का मॉडल नंबर डाल देना है यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ। यहाँ पे आपका मॉडल नंबर आ जाएगा, इसको आपको टिक करना है और उसके बाद ओके पे ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे येस कर देना है। येस करेंगे तो इसके बाद आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करते हुए जाना है यहाँ पे। अब इसके बाद आपको अपने mobile phone का वाईफाई ऑन कर लेना है और साथ में कैमरा का भी वाईफाई भी ऑन करना होगा। यहाँ पे मैंने इसको वाईफाई को ऑन कर दिया है और इसके बाद हम कैमरा का वाईफाई ऑन करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको सबसे ऊपर इसको यहाँ पे आपको मैनुअल के ऊपर ले जाना है। शटर को यहाँ पे आप मैनुअल के ऊपर ले जाएंगे। इसके बाद आपको कैमरा के ऊपर चले जाना है। जैसे ही यहाँ पे जाएंगे तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ पे आपको मेन्यू के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको राइट या फिर लेफ्ट में जाना है। यहाँ पे वाईफाई फंक्शन के ऊपर लेके जाना है आपको। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको स्मार्टफोन के ऊपर क्लिक कर देना होगा। स्मार्टफोन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रिव्यू या फिर चेंज सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको चेंज सेट के ऊपर जाना है और इजी कनेक्शन के ऊपर चले जाना है और इसके बाद ओके के ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे आप जाएंगे तो आपके पास एक इंक्रिप्शन की आ जाती है और इस की को आपको नोट डाउन कर लेना है और इसके बाद आपको अपना वाईफाई ओपन करना है। यहाँ पे आपके पास अपने कैमरा का जो एड्रेस है वो यहाँ पे आएगा। यहाँ पे आपको इस इंक्रिप्शन की को यहाँ पे पासवर्ड के रूप में यहाँ पे एंटर करना होगा, two five double two zero one four two और इसके बाद ज्वाइन के ऊपर क्लिक कर देंगे। ज्वाइन के ऊपर क्लिक किया तो आपका यहाँ पे कैमरा कनेक्ट हो चुका है। अब अब हम बैक जाएंगे यहाँ से और इसके बाद आपको कैनन कनेक्ट ऐप को यहाँ पे ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपके पास थोड़ा सा टाइम लेगा। यहाँ पे operate the camera to proceed the next page कह रहा है। यहाँ पे कैमरा के ऊपर आपको जाना है और ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ओके आ रहा है तो इस ओके के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका कैमरा जो है कनेक्ट हो जाएगा। और इसके बाद आपको कैनन कनेक्ट ऐप को ओपन करना है, यहाँ पे डन कर देना है, स्टार्ट कर देना है और इमेज ऑन कैमरा के ऊपर क्लिक कर देना है।
जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो मेरे कैमरे के इमेज हैं वो यहाँ मेरे फ़ोन में शो होने लग गए हैं। इसको आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने एक यहाँ पे इमेज ले रखा है, अभी इंपोर्ट करेंगे, यहाँ से इंपोर्ट हो जाएगा। एक इंपोर्ट करके देखते हैं और ओरिजिनल साइज़ के ऊपर क्लिक करेंगे या फिर रिड्यूस साइज़ भी कर सकते हैं और इसके बाद ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपके पास इमेज डाउनलोड हो जाएगी। और इसके बाद एक और इमेज हम यहाँ पे इंपोर्ट करके देखते हैं। जैसे कि इसी इमेज को ले लेते हैं हम यहाँ पे इंपोर्ट किया और ओके के ऊपर क्लिक कर दिया। और इसके बाद हम गैलरी में जाएंगे यहाँ पे या फिर फाइल मैनेजर में जाते हैं, यहाँ पे फ़ोटोज़ के ऊपर जाएंगे और इसके बाद canon E O S three thousand D के ऊपर जाएंगे। यहाँ पे हमारे पास जो फ़ोटोज होंगी वो इंपोर्ट हो रखी हैं। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं आप, जूम करके भी देख सकते हैं, इतनी क्लियर इमेज आ रही है यहाँ पे। तो आज की वीडियो में हमने सीखा कि कैनन के कैमरा से mobile phone में इमेज को किस प्रकार से इंपोर्ट किया जाता है। तो अगली वीडियो में हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।